कि यह आखें देखकर गई है सारी दुनिया मिल ऐ हसीना तेरी आवाज सुनने को तडपता है ये दिल कुछ कहो ना जाने मन जाने बहार जाने फूल जाने जिगर जाने बदन अरे जाने वर सिंग जानमाल का नुकसान अरे कुछ तो बोलो अपना मुझ तो खोलो क्या हुआ? क्या हुआ? अरे, यह क्या कर रही हो? देखो. सपना था. अरे, यह सपना हकीकत में कैसे बदल गया? कंचान? कंचान, क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ था? क्या हुआ तुमको? पता रही, कुछ वॉमिटिंग से हुआ है. वॉमिटिंग? इसलिए क्या है कि सुबह उठते उठते अपना चेहरा आईने में मत देखो. उल्टी हो गई ना? रखो. मैं मजाग कर रहा था, यार. वैसे तुम्हारी तबियत तो ठीक है. तीन चार दिनों से जी कुछ मच ला रहा है. और वज वॉमिटिंग भी शुरू हो गई. चलो, डॉक्टर को दिखाओ. इतनी सी बात के लिए. इतनी सी बात के लिए? तुमको पता है? मेरे दूर के चाचा थे. तीन बार चीके और मर गए. सवाल के. चीकने से कोई मरता है क्या? तुम्हे क्या पता है? अगर इंसान एरोपलेन से बाहर कुदे और उसे पैरिशूट खोलना हो और अन पैरिशूट खोलने के वक्त पर वो तीन बार चीका पैरिशूट नहीं खोल पाया तो मर गया ना? रगू, ना ही मैं अरोपलेन में बैठी हूँ और ना ही मुझे पैरिशूट खोलना है जो भी हूँ, तुम्हें दॉट्टर को दिखाना ही होगा, इस अन ओर अखिर बात क्या है, हुआ क्या है मुझे, कंचन रिपोर्ट्स आने दो, मुझे तो बड़ी घवराट्सी हो रही है, कही कुछ गड़बट ना हो जाए जोफटर, रिपोर्ट आ गई है, देखो, रिपोर्ट्स आ गई है देखो तो कंचन? क्या? अगज़ गड़बट गचन क्या हुआ? यह कैसी रिपोर्ट है? हाँ, क्या हुआ, बताओ तो सही एक बहुत पुरी ख़बर है पुरी ख़बर? तुम तुम मैं क्या? मा बनने वाली हो क्या क्या तुमे? पर हाँ, यह पुरी ख़बर है कि तुम मा बनने वाली हो अरे तुम इसमें बुली ख़बर कॉनसी है यह तुम बहुत अच्छी ख़बर है क्या प्रेग्नेंट आइक बलीव दिस इतना खुश होने की जरुरत नहीं है एक और और अवरत नौ मैने की सजा काटने के लिए तयार हो गई है इसमें सजा वाली कौनसी बात है यह तो बहुत अच्छी बात है जिंदेगी की सबसे अच्छी ख़बर है मेरी और जब तक एक नारी मान ही बन जाती उसका नारत्व अधुराई ही रहता है तुम तो अब तक वो कॉलिज की नारी मुक्ती वाली रही हो और तुम भी वही पुराने डायलोग्स बोल रही हो अरे इस समाज में मर्द हमेशा ओरत को बेवकूफ ही बनाता आया है तुम ऐसा क्यों कह रही हो लेकिन बेवकूफ लड़की हो, बेवकूफ मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रही हूँ, कंचन हरे नौ मैने तक एक औरत बच्चे को पेट में पालती है इतनी तकलीफे उठाती है उसके बाद भी क्या? उसकी पजिशिन क्या है? बच्चा अपनी मा का नाम यूज नहीं करता अपने बाप का नाम यूज करता है तुम्हारी थोड़ी बहुत बात सही है थोड़ी बहुत नहीं कंचन, मेरी पूरी बात सही है हम लोग इतनी तकलीफे उठाते हैं लेकिन हमें क्या मिलता है? ना ही तो पती का प्यार, ना ही कोई सम्मान ये बात तुमने गलत कही मेरा हस्बेन, I mean मेरा रगु मुझसे बहुत प्यार करता है बहुत प्यार करता है टेस्स करें हम लोग टेस्स करें कि मर्द औरत को कितना प्यार करता है एक बात सुनो अपने प्रेगनेंट होने की बात है अपने हजबन रगु को मत बताना फिर देखना जब तक तुम्हारा पेट दिखेगा नहीं तब तक रगु को पता ही नहीं चलेगा कि तुम प्रेग्नेंट हो मैं भी प्रूफ करके बताऊं कि रगु मुझसे बहुत प्यार करता है देखना कर शाम तक ही उसे पता चले जाएगा अच्छा लेट्स हब बेट ठीक है बेट बेट निकी निकी रगु कहा है ऑफिस गया है ओ निकी आप अपी तुड़े क्या पाते दीदी को लोट्री लगी है मैं बता हूँ रगु साप घर चोड़कर जाने वाले नहीं तो बता ना निकी ममा का दुबाई से फोन आया है कि वो सारी जादा मेरे नाम कर रही है ऐसा भी नहीं है निकी तो क्या है दीदी अ अच्छा मैं तुझे क्लू देती है अप इस घर में ना इस घर में एक नया मैन आने वाला है ओ दीदी तो ऐसे बोलो ना तुमने इस घर के लिए एक नए कुट्ध का ओरर दिया क्या तून सोच ना निकी दी ऐसी कौणसे खोशकबरी हो सकती है मैं बता हूम रचा हो कंचंदी इस और सब्सक्राइब इसका मैं मॉसी बनने वाली हूँ जीजी को फटाफट ख़पर देनी चाहिए ने ने उसे माज बताना उसे न अपने आप पता चल जाना चाहिए वो क्यों वो में तुम्हें बात बे बताऊंगी पे तुर रगु को ऑफिस में फोन तो कर कॉंग्रेजुनेशन तुम मामा बनने वाले हूँ है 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 था है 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 आ कि ए ए-ा हेलो झाल से वार मां हेलो एलो सेर्विसेट थ ayud September है हाई रगो कंचन तुम्हें 50 बार काया कि जब मैं आफिस में रहता हूं तो मुझे फोन मत क्या करो मैं बहुत बिजी हूँ यहाँ पर वो क्या है न रगू एक जरूरी काम था वरना मैं फोन नहीं करती हाँ बताओ क्या काम था वैसे बहुत बिजी हूँ मैं रगू घर आते वक तुम मेरे लिए कच्छे आम लेके आओगे प्लीज तुम कच्छे आम होगा क्या करोगी यू ही मुझे न खटा खाने का मन कर रहा है लेके आओगे न आज़ा ठीक है मैं कोशिश करता हूँ अगर मिल जाएंगे तो ले आओँगा यू स्वीट रगू आक्षी कंचन आई लब यू तू कंचन यार ये कंचन इस वक्त कच्छे आमुगा क्या करेंगी तो ये बात है उस डॉक्टर नी से आपका चैलेंज लगा है इसलिए जीजु का टेस्स लिया जा रहा है यह औरत मर्द वाली बात इस गलत है अब मेरी बाबो मुशे की फिल्में देखो उसमें हीरोईन का पेंट नहीं जुरो होता है जितना की हीरो का बस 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 देखाओ हमरे ख्याल से डॉक्टर नी की बात एकदम सही है रगु साहब कंचन बीबी को प्यार व्यार नहीं करते हैं बिल्कुल गलत कह रहे हो तुम औरत होने के बावजूत इस बात में में मर्दों की साइड लेती हूँ हाला कि मर्दों का प्यार दिखाने का तरीका इतना अब्य प्यार चुके होंगे ओफिस ठीक पांच बजे बंदोता ना ठीक साड़े पांच बजे वो घर पे होंगे एक हाथ में होंगी कच्छे आमू की थेली एक हाथ में होगा गुलाब का गुल्दस्ता चेहरे पे बुस्कुराहत और पर कहेंगे हलो जारेंग मुबारक हो किया कहा जा रहा था कि रगुस आप ठीक साड़े पांच बजे आएंगे उनके एक हाथ में कच्छ आम की थेली होगी दूसरे हाथ में गुलाब का गुल्दस्ता प्यार से मुश्कुरा कर कहेंगे कंचान अया डगकन तुम ने रगुस आपकी क्या सॉलेड आवाज निका तुम उनके डबिंग आइको ने करते हो कंचन यह लो पकड़ो यह क्या है यह आम का जूस पैक करवा के लाया हो तुमारे लिए लेकिन मेरे तुम भी कच्छ आम लाने के लिए का अब कच्छ आम में कहां से जूडने जाओं अरे हमारे ओफिस के सामने एक जूस वाला अरे भाई महलाओ की फेलिंग के साथ खेलना मर्दों के लिए एक आम बात है जीजू आपको याद नहीं दीदी नापसे क्या कहा था उसने कहा था कि उसे खटा खाने का जी कर रहा है इतनी सी बात है अरे याद है भाई याद है तभी तो मैं जूस में इतने प्यार से नीम अरे होगी है नहीं पर कहा है टी रहने दो तुम जाओ कि इस बात काना कोई फाइदा नहीं है तो नहीं सब्लोग मुझ पर अट今 रहा है लगता है सिब आम बात है अहीं आटक किया नहीं किर मेरा जी कर रहा है कि इन पर अटक कर जो छेंकर इंको शहिएद कर दो निकी ऐसे कहते हैं मेरे होने वाले मुन्य के पापाई के बार मैंसे मत कहो और काय कहे रगू साब तर काय पड़ नहीं समझे समझ जाएंगी बहुत जल्दी समझ जाएंगे कि इस घर में जूनियर रगू के एंट्री होने वाली है एक और रगू यार रगू, तुम कपडे की उतार रहा हो क्यूंकि मैं नहाने जा रहा हूँ, और मुझे आज तक कपडे पहन के नहने की आददद नहीं है तो आदान डालओ, जीजू एक काम करना, मुह पर और हातों पर नहाने का साबून लगाना, और कपड़ों पर कपड़े धोने का साबून लगाना, याने नहाना और कपड़े धोना तोनों एक साथ हो जाएगा, अरे वा, धन्या है वो मा, जिसने तुम जैसे बेटियों को पैदा किया, तुम लोगों को तो आई एस एक्जाम में बैठना चाहिए हम बातों से ही इंटेलिजन लगते है ना इसलिए नहीं इसलिए बैठना चाहिए ताकि तुम्हारे मार्क्स देकर बाकी के लोगों को अपने दिमाग पर गर्व हो अवे जाओ बाहर में को नहने दू रगो छोड़ो छोड़ो चोड़ो तुम कपड़े मत उतारो क्यों क्यों कि तुम्हें मार्केट जाना है मार्केट क्यों जाना है तेखो नरोगो इस रूम की दिवारे कितनी सूनी सूनी हो गई है तो तुम चाहती हो कि मैं मार्केट जाकर कुछ कीले खरीदूँ ताके हम धक्कन को इसमें टांग सके है ना नहीं, मैं चाहती हूँ कि तुम मार्केट से इस रूम की दिवारों के लिए अच्छे-च्छे प्यारे-प्यारे से पोस्टर्स लेके है ठीक है मैं समझ गया क्या समझ गया मैं समझ गया कि तुम चाहती हो कि इस घर में कुछ प्यारे प्यारे पोस्टर्स दिवारों पे टंगे जाए ना तो ठीक है ये मैं गया समझ गया समझ गया और ये मैं आ गया और साथ में प्यारे प्यारे पोस्टर्स भी लेके आया जीजू, सिर्फ पोस्टर्स ही लाए है या कुछ समझे भी अरे, सब समझ गया, मैं घटिया पती नहीं हूँ, इतनी छोडी सी बात नहीं समझूगा गया देखा, मैंने कहा था ना, कि रगु पोस्टर वाली बात सब कुछ समझ जाएंगे आपकोर्ज, इग्जाक्टली, ये रहे प्यारे प्यारे पोस्टर्स ये है काजोल, देखो, कितनी प्यारी प्यारी आखे हैं, पकड़ो, बिल्कुल तुमारी तरह, ये है करिश्मा, क्या प्यारे प्यारे रसीले होट हैं, ये पकड़ो, और ये मनीशा, कितने प्यारे प्यारे गाल हैं बस भीजू बस आपसे कहा था कि बच्चो के पोस्टर्स ले आइए ये क्या उठा टेलायो आप इनको बोला एमोशनल एक्टिंग कर रहा तो ये कॉमिली करने लगे रगुसाब एक इमनेट लगे हाथ आप ये बताये कि पोस्टर वाली बात से आप क्या समझे थे ये पोस्टर वाली बात से मैं ये समझ गया कि मेरी बीवी कंचन एक पती ब्रता नारी है वो नहीं चाहती कि मैं सुभा उठने के बाद उसकी शकल देखूं बल्कि वो चाहती है कि मैं इन प्यारी प्यारी हिरोइन्स की शकल देखूं इरोरी है अरे नहीं बाबा ओल तु ही मेरी मनिशा तु ही मेरी करिष्मा तु ही मेरी काजॉल बस सर्थ हाँ बुड़े हो जाने के बाद ये लोग ऐसी दिखने वाले है ना दीजो आप जाए ये क्यों लेकिन देखो मैं आप जाए ये आप जाए आप जारा हो मेरे पास आज की रात और कल का अधा दिन है ये वाला पूरा जनम और अगला आधा जनम और भी पड़ा हो ना तब भी ये समझेंगे नहीं देखते हैं न तो देखा अरे पागल होगी हो क्या ये रात को क्या पढ़ रही हो सो जाओ मैं तो लोरिया पढ़ रही हो सारी की सारी याद करूंगी मैं लोरिया क्यों याद कर रही हो कोई भी गाना गाओ तो मैं डर के मारे जल्दी जल्दी सो जाओंगा बिल्कुल बच्चों की तरह बात करते हो बच्चों की तरह मैं तुम्हारे लिए थोड़ी न लोरिया याद कर रहे हूँ लोरिया? खंचन? लोरिया तुम किस के लिए याद कर रहे हो, खंचन? कोई छुपा है लगता है रूम में? कौन है? अरे बाहर निकाल, कौन है? रगू? रगू, रिलाक्स. क्यो? रगू, क्यो, मैं किसी के लिए लोरिया याद नी कर रहे हूँ, ऐसी पढ़ रहे हूँ ऐसी पढ़ रहे हूँ मतलन, और लोरिया वाद को कोई एग्जाम है क्या? लगता है तुमने मेरी आइस वाली बात बहुत सीरिस्ली वेली आइस एक्जामें क्या लोनिया लिख्या होगी चब तुम भी सो जाओ और मुझे भी सनुदो समझे तुम वह तो कह रहा था मैं गोड़ नाइट गोड़ नाइट कैसा पती मिले मुझे कुछ समझता ही यह कैसी पत्नी मिलिये मुझे सोने भी नहीं देती राद राद बर जाखता रहता हूं मैं जा जार्य जा बाल नमवाँ क्यों अरे देवां मेरे को तो रहा कंचन लीदी पर इतना तरस आ रहा है काई बोलवा था हमको तो तरस के साथ प्यार भी आ रहा है अड़ देखो ना वैचारी साथ बआसे उटके बैटिये क्या आता रगो साब उठेंगे आता रगो साब उठेंगे आड़ी बाबा जान जाएंगे कि इस घर में कौनसी नहीं खुशी आ रहे है लेकिन रगो साब वो तो गोडे बेच के सो रहे हम का यह बात पहले सही मालूम थी कि रगू साप कंचु के दिल के बात कभा ही समाजे नहीं सकते अब आगे न उनका असली चेरा सब के सामने है कर दो आगे जाए प्लीज कमें दीडी दीडी हाइ कंचन अरे तुम यहाँ मैं क्लिनिक जा रही थी सोचा तुम से मिलती जाओं क्या हालचाल है तुम्हारे रगू को पता चला की नहीं वो नहीं यह अब ही नहीं नहीं यह लेकिन आज उसरूर पता चल जाएगा जीजु आ रहे, आप देख रहे, डॉक्टर नमस्ते, नमस्ते, सुबह सुबह आप यहां सब खेरिये तो है कंचन, तुमसे मतलब, जी आप तो ऐसे डांटरी, अरे, ये ये क्या बना रहे हो, जीजु, दीदिया रहे है, छोटे बच्चे के लिए, छोटे बच्चों के कंचन, मैं ये खुशकपरी अपने दोसको सुनाता हूँ, आपी तुम समझ गे ना, सब समझ गया है, हाँ, सब समझ गया है, हाँ, हाँ, टीटू, रगू बोल रहा हूँ, हाँ, खुशकपरी है यार, मेरी बीवी है कंचन, वो घर में महीला लगू द्योग शुरू करना का सोच रही है, हाँ, बच्चों के छोड़े-छोड़े स्वेटर बना कर बाजार में बेजना चांती है, तेरे पैचान में कोई डिलर विलर हो ना तो बताना मेर को है, ओके भाई, ओके दिटू, बास करो, तुम जब मार नेक जैसे हो, औरत के फीलिंस की तुमे जरा भी कदर जरा नहीं है, शी रगु, शी जी जी जू, शी, शी रगु साब, शी मिस्टर रगु, शी रगु, शी रगु, शी पर काई के लिए? दीदी! दीदी! कि штंची, डीदी! इस अफ क्या है? वो क्या है कि मैं कल ही समझ गया था कि ये गैर जमेदार घटिया इंसान जिसका नाम रगू शुकला है बाप बनने वाला है थोड़ा टेस्ट तुम लोगों ने लिया और थोड़ा मैंने तुम लोगों को तडपाया क्यों रिसाब बराबर ना मेरे होने वाले बच्चे की अम हमा यह जब कुछ तक है कांचर जो अच्छन को हैंकि अःँए एस प्रओड फादर अथा की अच्छ एए रावड चिगेड़ागू